नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे दुनिया के सात अजूबों की कमाल की कहानियां। ये अजूबे सालों से लोगों को अपनी तरफ खींचते रहे हैं और आज हम भी इन्हीं के सफर पर निकलेंगे। इनकी कहानियों में छुपे हैं राजा महाराजाओं के सपने, प्यार, लड़ाई और जीत की कहानियां। तैयार हो जाओ दोस्तों, क्योंकि आज हम इतिहास के पन्नों को पलटेंगे और जानेंगे इन अजूबों के पीछे की मजेदार कहानियां। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाकर घंटी बजाना न भूलें और हां, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी करते रहना, ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं प्यार की निशानी ताजमहल की। आगरा शहर में बना यह सफेद संगमरमर का मकबरा मोहब्बत की एक अमर कहानी कहता है। मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज महल की याद में इसे बनवाया था। ताजमहल को बनाने में पूरे 22 साल लगे और लगभग बत्तीस हजार मजदूरों ने दिन रात मेहनत की। इसकी दीवारों पर कीमती पत्थरों से नक्काशी की गई है। यमुना नदी के किनारे बना यह ताजमहल सच में किसी स्वर्ग से कम नहीं लगता। कुछ जानकार मानते हैं कि ताजमहल सिर्फ एक मकबरा नहीं, बल्कि मुगल सल्तनत के पैसे और ताकत का दिखावा भी था। हर साल लाखों पर्यटक यहां आते हैं और इस खूबसूरत इमारत को देखते रह जाते हैं। अंदर से तो ये और भी ज्यादा सुंदर है। इसकी दीवारों पर की गई नक्काशी, रंगीन पत्थरों का काम और शानदार गुंबद आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाएंगे। तो अब तो दोस्तों, फिर थी ताजमहल की कहानी। अब चलते हैं अपने अगले अजूबे की तरफ। वे अब दोस्तों चलते हैं चीन की ओर, जहां खड़ी है दुनिया की सबसे लंबी दीवार, ग्रेट वॉल ऑफ चाइना। यह दीवार इतनी लंबी है कि अंतरिक्ष से भी दिखाई देती है। इस दीवार को बनाने में कई राजाओं ने अपना योगदान दिया और लगभग 2000 साल लगे। इस दीवार का मकसद था चीन की रक्षा करना। दुश्मनों से बचने के लिए यह दीवार एक मजबूत किले का काम करती थी। इस दीवार पर तैनात सिपाही दुश्मनों पर नजर रखते थे और खतरा होने पर संदेश भेजते थे। ग्रेट वॉल सिर्फ एक दीवार नहीं, बल्कि चीनी इतिहास और संस्कृति की पहचान है। ये चीनी लोगों की मेहनत, लगन और देशभक्ति को दिखाती है। आज भी ये दीवार दुनिया भर के पर्यटकों के लिए देखने लायक जगह बनी हुई है। इस दीवार पर चलते हुए आपको चीन के इतिहास की झलक मिलती है। हर ईंट, हर पत्थर अपने आप में एक कहानी समेटे हुए है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले अजूबे की तरफ।
दोस्तों, अब हम चलते हैं जॉर्डन के रेगिस्तान में, जहां छुपा है एक रहस्यमयी शहर, पेट्रा। इसे गुलाबी शहर भी कहा जाता है क्योंकि यहां की इमारतें गुलाबी रंग के पत्थरों से बनी हैं। पेट्रा को नबाटेयन लोगों ने पहाड़ों को काटकर बनाया था। सोचो, उस जमाने में बिना किसी मशीन के सिर्फ हथौड़े और छेनी से पहाड़ों को काटकर इतना सुंदर शहर बनाना कितना मुश्किल रहा होगा। पेट्रा कभी व्यापार का एक बड़ा केंद्र हुआ करता था। यहां से होकर मसाले, रेशम और दूसरी कीमती चीजें आती जाती थीं, लेकिन समय के साथ-साथ पेट्रा खो गया और सदियों तक रेत में दबा रहा। 1812 में एक स्विस खोजकर्ता ने इसे दोबारा खोज निकाला और तब से लेकर आज तक पेट्रा दुनिया भर के लोगों के लिए एक अजूबा बना हुआ है। पेट्रा की सबसे मशहूर इमारत है अल खजने यानी खजाना। इसे देखकर ऐसा लगता है मानो किसी जादूगर ने इसे पहाड़ों में से उकेर दिया हो। दोस्तों, पेट्रा सच में एक अनोखी जगह है जहां इतिहास और वास्तुकला का गजब मेल देखने को मिलता है। अब दोस्तों, उड़ान भरते हैं ब्राजील के रियो डी जनेरो शहर की तरफ, जहां कॉर्कोवादो पहाड़ पर खड़े हैं ईसा मसीह, क्राइस्ट द रिडीमर। ये विशाल मूर्ति 30 मीटर ऊंची है और इसके फैलाए हुए हाथ मानो पूरे शहर को गले लगा रहे हों। क्राइस्ट द रिडीमर को बनाने में लगभग 9 साल लगे और 1931 में इसे पूरा किया गया। ये मूर्ति ब्राजील की धार्मिक आस्था और कला का प्रतीक है। क्राइस्ट द रिडीमर के पास से पूरा रियो शहर दिखाई देता है और यहां से सूर्योदय और सूर्यास्त का नजारा देखना सच में बहुत सुंदर होता है। हर साल लाखों लोग यहां आते हैं और ईसा मसीह के इस भव्य रूप के दर्शन करते हैं। क्राइस्ट द रिडीमर न सिर्फ ब्राजील बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल है, प्रेम, शांति और भाईचारे का प्रतीक। दोस्तों, अब हम आपको ले चलते हैं साउथ अमेरिका के पेरू देश में, जहां एंडीज पहाड़ों के बीच छुपा है एक खोया हुआ शहर, माचू पिच्चू। ये प्राचीन इनका लोगों का एक खास केंद्र था और 15वीं शताब्दी में बनाया गया था। माचू पिच्चू को बादलों के ऊपर बसा शहर भी कहा जाता है क्योंकि यह समुद्र से लगभग 2430 मीटर की ऊंचाई पर है। यह शहर सदियों तक दुनिया की नजरों से दूर रहा और 1900 के में भयम पे किए।
में एक अमेरिकन इतिहासकार ने इसे खोज निकाला। माचू पिच्चू में आपको प्राचीन इंका लोगों के बनाए हुए मंदिर, महल, घर सब कुछ पत्थरों से बने हुए मिलेंगे। ये शहर इंका लोगों की उन्नत तकनीक और कला का प्रतीक है। दोस्तों, माचू पिच्चू एक ऐसी जगह है जहां जाकर आप खुद को इतिहास के पन्नों में खोया हुआ महसूस करेंगे। दोस्तों, अब हम आ गए हैं मेक्सिको, जहां स्थित है माया सभ्यता का एक महत्वपूर्ण केंद्र चिचेन इत्सा। यहां आपको कई प्राचीन मंदिर और पिरामिड देखने को मिलेंगे जो माया लोगों के खगोल विज्ञान और वास्तुकला का प्रमाण देते हैं। चीचन इत्सा का सबसे प्रसिद्ध पिरामिड है एल कास्टियो यानी महल, जिसे कुकुलकन का पिरामिड भी कहा जाता है। इस पिरामिड की बनावट ऐसी है कि हर साल दो बार बसंत और पतझड़ में सूरज की रोशनी पड़ने पर ऐसा लगता है मानो एक बड़ा सा सांप पिरामिड पर से रेंग रहा हो। माया लोग इस घटना को अपने देवता कुकुलकान, पंखों वाला सांप का आना मानते थे। चिचन इत्सा में आपको माया संस्कृति और इतिहास की एक झलक देखने को मिलेगी। दोस्तों, अगर आपको इतिहास और पुरानी चीजें पसंद हैं तो चिचन इत्सा आपके लिए एक बेहतरीन जगह है। अभी अंत में दोस्तों, हम आ गए हैं इटली की राजधानी रोम, जहां खड़ा है रोमन साम्राज्य का गौरव कॉलोसियम। यह विशाल अखाड़ा पचास हजार से ज्यादा लोगों को समाहित कर सकता था और यहां पर योद्धाओं के मुकाबले जानवरों की लड़ाई और नाटक होते थे। कोलोसियम को 80 ईस्वी में बनाया गया था और लगभग 2000 साल बाद भी यह इमारत रोमन इंजीनियरिंग का एक बेहतरीन उदाहरण मानी जाती है। इस अखाड़े के नीचे सुरंगों का एक जाल बिछा हुआ था, जहां से जानवरों और योद्धाओं को अखाड़े में लाया जाता था। कोलोसियम रोमन साम्राज्य की ताकत और वैभव का प्रतीक था। आज भले ही कोलोसियम अपनी पूरी शानो शौकत के साथ ना हो, फिर भी ये इमारत रोम के गौरवशाली इतिहास की याद दिलाती है। दोस्तों, रोम जाएं तो कोलोसियम जरूर देखने जाना। तो दोस्तों, ये थे दुनिया के सात अजूबे और उनकी कहानियां। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हर अजूबा अपने आप में अनोखा है और हमें इतिहास, कला और संस्कृति के बारे में बहुत कुछ सिखाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। और हां, कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आपको कौन सा अजूबा सबसे ज्यादा पसंद आया। अगले वीडियो में मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।